नमस्ते दोस्त मैं हूँ आपका दोस्त संतोस अंत्रिक्ष रहस्य का एक ऐसा सागर है जिसके बारे में कितना भी जान ले बहुत ही कम लगता है इसकी पिछले वीडियो में इसी अंत्रिक्ष में अस्तित इंटर्नेशनल स्पेस स्टेशन के बारे में आपको बताया था कि इंटर्नेशनल स्पेस स्टेशन एक ऐसा घर है जो कि धरती से महज 4000 किलोमेटर दूर अंत्रिक्ष में तैर रही है जिसमें कि हमारी पिर्थिवी का ही कुछ सदस उस पर निवास भी करते हैं इसका साइज एक किरकेट ग्राउंड जितना परा है जिसके कारण हम इसे बिना किसी उपकरन के खिर्की या गली मैदान या फिर अपने घर की छट से बड़ी आसानी से देख सकते हैं अगर आप इंडिया में रहते हैं तो आपके लिए इसे देखना और भी आसान हो जाएगा क्योंकि यह इंडिया के उपर से हर रोज गुजरते हैं अगर आप बच्पन में रात के आसमान में इस परकार की चमती हुई लाइट ढोंड़ा करते थे तो मैं दावे के साथ कह सकता हूँ कि आप इंडरनेशनल एस्पेस स्टेशन को भी जरूर देखे होंगे और इस परकार की बिलिंग करती हुई लाइट जो देखे थे वो एरोपलेन होगा या फिर हेलिकॉप्टर क्योंकि उसके नीचे दो अलग-अलग कलर की लाइट लगी होती है और इसके अलावे रात की आसमान में बहुत तेज चलती हुई कुछ इस परकार की लाइट थोरे ही सेकेंट के लिए आप जरूर देखे होंगे तो वह अन्त्रिक्स से आते हुई एक उलका पिंड था जो कि वायू मंडल में घार्शन के करण जल जाती है और वह एक तेज लाइट उपन करती है और इन सब के अलावे आप आसमान में इस परकार की चमकती हुई लाइट भी जरूर देखे होंगे जो कि एक बहुत बड़े तारे की भौती एक जगा से दूसरे जगा चाते हुए जरूर दिखे होंगे जिसके नीचे लाइट बिलिंक नहीं करती होगी क्योंकि इसके नीचे कोई बल्व नहीं लगा होता है और फिर भी वो आपको इसलिए दिख जाते हैं कि रात में आपके पास सूरज की रोशनी नहीं पहुँच पाती लेकिन उस बक्त भी अन्तिक्ष में सूरज की रोशनी पहुँच रही होती है जिसके कारण इंटरनेशनल स्पेस्टेशन से सूरज की लाइट रिफलेक्ट होकर आपकी आँखों तक पहुँच दिया और आप उसे रात में भी देख पाते हैं अगर ऐसा लाइट आप देखे हैं तो निस्चित है कि आप कोई सेटेलाइट या फिर इंटरनेशनल स्पेस्टेशन जरूर देखे होंगे पर आपने उस पर गौर नहीं किया क्योंकि आपको मालूम ही नहीं था अगर आपने उसे देखा था तो हमें कमेंट बॉक्स में जरूर बताईएगा तो चलिए अब आपको बताते हैं कि इंडिया में अपने एरिया से कब और किस वक्त इंटरनेशनल स्पेस्टेशन को देख सकते हैं इंटरनेशनल स्पेस्टेशन अंतरिक्ष में एक जगा अस्थिर नहीं बनी रहती है बलकि वह 7.66 km पर 30 सकेंड की स्पीड से पिर्थिवी के चारों को चक्कर लगाती रहती है एक दिन में पिर्थिवी के 16 बार चकर लगा लेती है उसमें से ज्यादा तर हमारे इंडिया के उपर से ही गुजरते हैं इसलिए इंटरनेशनल स्पेस्टेशन को देखने के लिए आपको दो बातों की जानकारी होनी चाहिए पहला तो वह आपके एरिया से किस टाइम गुजरेगा दोसरा वह आपके एरिया में किस दिशा से गुजरेगा इसी जानकारी के लिए एक पले एस्टोर से आई एस एस नाम के एप्लिकेशन को डाउनलोड करना होगा इंस्टॉल हो जाने के बाद जब आप इसे ओपेन किजिएगा तो जितना भी परमीशन मांगा तो सवी परमीशन को एलोग कर देना है उसके बाद इसका इंटरफेस कुछ इस परकार से आएका इसके बाद एक साइड आप देख सकते हैं कि हमारी पिर्थिवी की लाइब वीडियो चल रही है क्योंकि इंटरफेस्टेशन के नीचे की तरफ केमरा लगा हुआ है जो कि हमारी पिर्थिवी के वीडियो कैप्चर करती रहती है और हमारी पिर्थिवी असल में International Space Station से कुछ इस परकार की दिखती है इसके थिरी लाइन पर किलिक करके आप दोसरे एंगल के केमरा को सेलेक्ट करके आप उसे भी देख सकते हैं अब इसे देखकर International Space Station के लोकेशन का अंदाजा आपको नहीं लगाना है इसके दोसरे साइड आप देख सकते हैं कि हमारी पूरी पिर्थिवी का मैप दिया हुआ है इस मैप में कहां दिन है और कहां राथ है इस सेडों से दर्साए गए हैं जिसमें International Space Station किस लोकेशन पर है और किस राज जिससे गुज़र रहे हैं वह भी आप इस लाइन की मदद से देख सकते हैं इस मैप में देखकर आप लाइब वीडियो को भी देख सकते हैं कि किस अस्थान की लाइब वीडियो प्ले हो रही है अब इस मैप में देखकर भी International Space Station को ढूणना आपके लिए मुश्किल हो जाएगा इसलिए नेट के उपर कुछ आपसन भी निजर आ रहे होंगे अब अपने एरिया से ISS को देखने के लिए इस सरकल वाले आपसन पर किलिक करना होगा उसके बाद अपने एरिया को सेलेक्ट करने के लिए लोकेशन को एनेवल करना परेगा और जब आप लोकेशन आउन कर दीजेगा तो आटोमेटिक लोकेशन सेलेक्ट कर लेगा उसके बाद कुछ इस परकार से इंटरफेस ओपन होकर आएगा और इस लोकेशन वाले आइकन पर किलिक करके आप देख सकते हैं कि आपका कौन सा एरिया सेलेक्ट होगा है इस सर्च बॉक्स में जिप कोड या पिन कोड डाल कर इसे आप मैनुली तरीका से भी सेलेक्ट कर सकते हैं उसके बाद आप देख सकते हैं आई एस एस कौन सी तारीक को कितने टाइम में विज्वल है और इस green box से आप समझ सकते हैं कि ISS की visuality कितनी अधिक है और यहां ISS कब दिखना सुरू होगा उसका start time दिया हुआ है इसके नीचे ISS कब तक दिखेगा उसका end time दिया गया है उसके बाद इसके आगे एक eyes का icon पनी हुई नज़र आ रहे होंगे जब इस पर click किज़ेगा तो कुछ इस परकार से radar खुल कर आएगा और यही आपको ISS देखने में help करेगा इसमें आप दिखा के साथ साथ इस blue line से समझ सकते हैं कि इस से होकर ISS कुझरेगा जिसमें आपको इस green वाले circle को ISS के उपर लाना होगा उसके बाद आपका phone का front size जिस दिसा में होगा उस दिसा में आसमान की और देखने पर ISS जरूर नज़र आएंगे और जब ISS हमारे area से गुझरेगा तो हम आपको practically ISS को जरूर दिखाएंगे अभी हमारे area से ISS को गुझरने में कितना समय बॉकी है आप यहां से देख सकते हैं यहां आप यह भी देख सकते हैं कि वो हमें लगाता 6 मिनट 40 सेकेंड तक दिखाई देते रहेंगे अब back आने के बाद हम साम तक ISS का इंतिजार करेंगे इसलिए हम यहां से notification को on कर देंगे ताकि ISS के आने से 5 मिनट पहले हमें notify कर दे अब साम के सवा साथ बजगे हैं और हम लोग छट पर आ चुके हैं यहां आप देख सकते हैं कि International Space Station को visual होने में कुछ ही सेकेंड बॉंकी है अब time पूरा हो चुका है आप देख सकते हैं कि इस radar में ISS visual हो चुके हैं और ISS blue line से होकर गुजर रही है और यहां पर ISS visual रहने का time भी धिरे-धिरे घरता जा रहा है अब आपको करना क्या है? फोन को डाएं बाएं उपर नीचे गुमा कर इस green वाले सरकल को इस ISS के green point पर लाना होगा उसके बाद mobile के उपर वाले भाग जिस दिसा को दर्साएगा उस दिसा में आप देखिएगा तो एक तेज चमकती हुई light तेजी से move करती हुई नजर आ जाएगी और यही international space station है जिसे हम जूम करने के बाद कुछ इस परकार से दिखती है हमें आसा है दोस्तों कि आप भी ISS को जरूर देखेंगे सच में कितनी अद्भूत है न विज्यान और क्या आप ISF को देखना चाहोगे और आपको इसके बारे में जानकर कैसा लगा हमें comment box में जरूर बताइए वीडियो अच्छा लगा हो तो like कर दीजिए मन में कोई भी सवाल हो तो comment कीजिए अब हम मिलेंगे next वीडियो में तब तक आप अपना ध्यान रखिए और ऐसे ही ग्यान वी ग्यान से संबंधित वीडियो के लिए अपने इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए वीडियो पूरा देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाब अपने अपने लिए और देखने के लिए और देखने के लिए जब खंगे लिए नवीजिए